नमस्कार आज के वेडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि मकर्रासी वालों का आज का दिन यानी की 16 जुलाई 2020 का दिन कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीवन में क्या क्या पडिवर्तन होगा क्या क्या बदलाब होगा अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वेडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा क्यूंकि इस वेडियो के लास्ट में आपके आज के दिन का सुभ रंग, सुभ अंक और उपाई है तो आप उसे भी देखें, सुनें और आज माने का प्रयास करें लेकिन सबसे पहले इस वेडियो को आप लाइक कर दें, इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर लें और इंस्ट्राग्राम पे आप मुझे फॉलो कर लें, लिंक आपको नीचे मिल जाएगा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप चिक जरूर करें, तो अब हम आगे बढ़ते हैं सबसे पहला है आपका धन संपती, मित्रों पैसों के दृष्टी कौन से आपका शमय, शामान ने तौर पे सही रहेगा आज के दिन अगर आप अपनी रचनात्मक परतिभा को सही तरीके से इस्तिमाल करते हैं, तो यह आपके लिए बहुत ज्यादा फाइदे मंद होगा की और देखा जाए, तो स्वास्त के दृष्टी कौन से आपका शमय, शामान से थोरा सा नीचे है आप में से जो भी लोग नसा पान करते हों, सराब का शेबन करते हों, धुम्र पान करते हों, तो आज के दिन आप नसा पान से बचने का प्रयास करें अन्य था आपका शुआस्त, आपका शाथ नहीं देगा, और आने वाले समय में आपको पड़ेशानी का सामना करना पड़ेगा इसके बाद है आपका घर पड़ी बार, तो पारिवारिक जीबन के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही जियादा बहतर और सांदार रहेगा आज से पहले अगर आपके घर पड़ी बार में किसी बिक्ती के शाथ आपका शंबन्ध कमजोर हो गया था, खराब हो गया था, तो आज के दिन अपने शंबन्ध को आप अच्छा, बहतर और मजबूत करने का प्रयास करें इसके बाद है आपका प्रेम शंबन्ध है, तो प्रेम शंबन्ध के द्रिष्टी कोन से आपका शमय सामानी रहेगा न जियादा बहतर, न जियादा खराब, आज के दिन अगर अपने प्ड़ेमी या अपनी प्ड़ेमिका से आप मुलाकात करते हो आज के दिन अगर आप उनसे मिलते हो तो अपने बेभार को आपको बिनम्र बनाना होगा क्योंकि अगर आपके बेभार में उग्रता रहता है तो आपका प्रेम शम्बंध कमजोर हो जाएगा इसके बाद है आपका कामकाज, मित्रों कामकाज के दृष्टी कौन से आपका शमय, शामाने तोर पे बहुत जयादा बिहतर और शांदार रहेगा आज के दिन अपने कामकाज में, अपने काड़े छित्र में आप समय का दृपयोग करने से बचने का प्रियास करें, क्योंकि आज के दिन अपने कामकाज में अगर आप समय का महत्तो समझते हो, समय का सदृपयोग करते हो, तो आने वाले समय में आपका कामकाज बहुत जयाद बहुतर और शांदार होगा इसके बाद है आपका बैवाहिक जीबन तो बैवाहिक जीबन के दृष्टी कोन से आपका शमय सामान निरहेगा आज के दिन अपने जीबन साथी के शाथ अपने संबंध को आप मजबूत करने का प्रयास करें ताकि आने वाले शमय में आपका दा बाहिक जीबन अच्छा बहुतर और शांदार हो सके इसके बाद बात करते हैं कि आज के दिन किस उपाई को आज माने के बाद आपका समय बहुतर और शांदार होगा तो उपाई बहुत ही जियादा शामानी है आज के दिन अपने समय को बहुतर बनाने के लिए आप रोगी बिक्तियों की शहायता करें उनकी सेवा करें अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले शमय में आपको कहीं कोई पड़ेशानी नहीं होगी आज के दिन आपके लिए सुभ रंग है नारंगी और सुनहरा आज के दिन आपके लिए भाग्यसाली अंक है छे यनी की सिक्स तो यही था आपके आज के दिन का रासी फल इस बेडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें और बेडियो को आप हर जगह से यर कर दें तो हम सब मिलते हैं फिर एक नए बेडियो में धन्यवाद